हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Jobindia में। दोस्तों अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Jobindia को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। UP NHM nurse भर्ती 2022। दोस्तों UP NHM की तरफ से नर्सिंग की नई भर्ती आ चुकी है। बिल्कुल दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। 18 पदों पर यह नई भर्ती Midwifery Educator की निकाली गई है। इसमें आपको बता दें आज है 1 मई, 2 मई से आप लोग जो हैं ऑनलाइन कर सकते हैं। इसकी अंतिम तिथि 22 मई 2022 रखी गई है। तो दोस्तों कल से आप लोग जो हैं फॉर्म को फिल कर सकते हैं। कल आप लोगों का लिंक एक्टिवेट होगा। तो UP NHM की तरफ से यह नई भर्ती नर्सिंग की आ चुकी है। तो दोस्तों इस वीडियो में क्वालिफिकेशन क्या होगी, जॉब लोकेशन क्या है, सैलरी कितनी मिलेगी, कहाँ से भर्ती निकाली गई है, नोटिफिकेशन को कैसे डाउनलोड करना है, ए टू जेड, जी हाँ दोस्तों ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन देंगे, तो हमारे साथ बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए। चलिए आपको लेके चलते हैं वेबसाइट पर। अभी दोस्तों आप लोग देखिए यह है UP NHM का ऑफिशियल वेबसाइट। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकती हो। National health mission, department of health and family welfare, government of UP, UP NHM का यह दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसमें आप लोग देख सकते हो notification for selection of midwifery educator. तो दोस्तों Midwifery Educator के लिए नोटिफिकेशन यहाँ पे निकाला गया है। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन को दोस्तों डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो नोटिफिकेशन भी डाउनलोड हो चुका है। डेट यहाँ पे मेंशन किया गया है 30 अप्रैल 2022 को यह वेबसाइट पर अपडेट पब्लिश किया गया है। State health society, national health mission, government of Uttar Pradesh, selection for midwifery educator website का यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई है, आप लोग चेक कर लो। नेशनल हेल्थ मिशन की तरफ से संविदा पर दोस्तों यह भर्ती निकाली गई है, जिसमें मिडवाइफरी एजुकेशन की यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है, सॉरी एडुकेटर की यहाँ पे वैकेंसी है, जिसमें आपको बता दें तो थ्री एन एम टी आई है, जहाँ पे Midwifery Educator की वैकेंसी है। तो थ्री एन एम टी आई में दोस्तों यह वैकेंसी रिलीज की गई है। अब यहाँ पे आप लोग देखोगे तो क्वालिफिकेशन की इन्फॉर्मेशन दी गई है और सबसे बड़ी इन्फॉर्मेशन है कि इसमें फ़ीमेल कैंडिडेट ही फॉर्म को फिल कर पाएंगी। जो फीमेल हैं वे फॉर्म को फिल कर पाएंगे, बाकी जो मेल हैं वे अप्लाई नहीं कर पाएंगे। दूसरा मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि जो सर्विस स्टाफ हैं वे ही फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो only in services staff candidates can apply. Regular and contractual जो सर्विस स्टाफ हैं वे इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं।
अदरवाइज जो कैंडिडेट हैं, जो नॉर्मल कैंडिडेट हैं, वे फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे। जो यहाँ पे फीमेल हैं वे अप्लाई करेंगे। नंबर टू, जो रेगुलर एंड कंट्राक्चुअल पे department of medical health and family welfare में सर्विस स्टाफ हैं वे ही फॉर्म को फिल कर पाएंगे। अब इसमें दो लोग अप्लाई करेंगे, एक एमएससी नर्सिंग। एमएससी नर्सिंग की बात करें तो MSc nursing obstetrics and gynaecology and paediatric community health है, साथ ही दो साल का क्लिनिकल मैटरनिटी एक्सपीरियंस होना चाहिए तो आप लोग फिल करोगे। तो ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनेकोलॉजी के साथ साथ जो भी यहाँ पे पेडियाट्रिक हैं, कम्युनिटी हेल्थ में एमएससी नर्सिंग कर रखे हैं, वे अप्लाई करेंगे। टू इयर्स का क्लिनिकल मैटरनिटी एक्सपीरियंस होना चाहिए। नंबर टू, बीएससी नर्सिंग के साथ फाइव इयर्स का क्लिनिकल मैटरनिटी एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। साथ ही यहाँ पे इंपॉर्टेंट है ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनेकोलॉजी नर्सिंग में अगर आपके पास टीचिंग एक्सपीरियंस है तो आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा, नहीं तो आप लोग भी फॉर्म को फिल करिए। अगर आपके पास ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनेकोलॉजी में टीचिंग एक्सपीरियंस नहीं है तो भी आप लोग फॉर्म को फिल करिए, लेकिन अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा। टोटल देखिए अट्ठारह पोस्ट यहाँ पे रखी गई है, अट्ठारह पदों पर यह वैकेंसी रिलीज की गई है, जिसमें एमएससी नर्सिंग अप्लाई करेंगे, बीएससी नर्सिंग अप्लाई करेंगे। और यहाँ पे एज की बात करें तो मैक्सिमम एज जो है 45 इयर्स रखी गई है। अब कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो नॉर्मल कैंडिडेट हैं वे फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे। जो पहले से ड्यूटी कर रहे हैं रेगुलर एंड कंट्राक्चुअल पोजीशन पर, department of medical health and family welfare में किसी भी पोजीशन पर, और आपके पास एमएससी नर्सिंग की qualification, MSc nursing, BSc nursing के क्वालिफिकेशन के साथ साथ अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप लोग अप्लाई करिए। बिना एक्सपीरियंस के दोस्तों आप लोग फॉर्म को फिल नहीं कर पाओगे। साथ ही देखिए दो मई दो हज़ार बाईस फॉर्म फिल कर सकते हो, यानी कल दोस्तों आप लोगों का लिंक एक्टिवेट हो जाएगा। कल दो मई है और कल से आप लोग जो है फॉर्म को फिल करेंगे। बाईस मई दो हज़ार बाईस इसकी लास्ट डेट है। बाकी जो आपकी एक्सपीरियंस की जो डेट है या और भी जो भी आपके क्वालिफिकेशन की डेट्स है तीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को काउंट किए जाएंगे। इसके साथ ही अगर आपके पास दोस्तों कंप्यूटर नॉलेज है, एमएस ऑफिस, इंटरनेट, ईमेल कैसे करना है, इन सभी की जानकारी है तो आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा। साथ ही आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए और आपके पास जो है आर एन आर एम के साथ इंडियन नर्सिंग काउंसिल का एक्टिव रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, तभी आप लोग फॉर्म को फिल कर पाओगे। तो दोस्तों ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पे बहुत सारे देखिए सब्जेक्ट दिए गए हैं, नोट कर लेना। अभी इसका कैसे सिलेक्शन होगा इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं दिया गया है। बाकी कल से आप लोगों का लिंक एक्टिवेट होगा। इसमें जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है यहाँ पे हमने आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है, वेबसाइट पर अपडेट कर दिया गया है, तो आप लोग फॉर्म को ज़रूर फिल करिए। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।
दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं GNM first year question bank के बारे में। यह दोस्तों RSA इंटरनेशनल प्रकाशन की बेस्ट बुक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एनाटॉमी, फिजियोलॉजी एंड माइक्रोबायोलॉजी के दोस्तों क्वेश्चन बैंक है। सैंपल के तौर पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्तों इस बुक में आपको बता दें, आपको जो है प्रीवियस पेपर मिल जाएंगे, मॉडल पेपर्स मिल जाएंगे, साथ ही जो आपका इंडियन नर्सिंग काउंसिल के तहत न्यू सिलेबस है, नए पैटर्न पर जो दोस्तों यह जो क्वेश्चन बैंक है तैयार किया गया है। दोस्तों यहाँ पे जो है नीचे आओगे तो इनके जो है प्राइस दिए गए हैं, सिलेबस दिए गए हैं और नीचे आओगे तो इस बुक का दोस्तों मैं कंटेंट आपको दिखाने वाला हूँ। अब यहाँ पे देखोगे कंटेंट में इसमें आपको एमसीक्यू क्वेश्चन मिल जाएंगे, ट्रू एंड फॉल्स टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन मिलेंगे, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन मिलेंगे। इसके अलावा दोस्तों और भी बहुत सारे यहाँ पे क्वेश्चन मिलेंगे। साथ ही सा-, साथ बता दें आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर्स भी मिलने वाले हैं और मॉडल पेपर्स मिलेंगे। तो यह दोस्तों GNM first year question bank है जो कि RSA इंटरनेशनल प्रकाशन की बहुत ही ज़बरदस्त बुक है। यहाँ पे इनके क्वेश्चन देख सकती हो, एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है। तो इस तरह से दोस्तों ये सैंपल है क्वेश्चन, आप लोग अच्छे से देख लो। दोस्तों आपको बता दें इनका जो है पूरा सेट आपको ऑफलाइन मिल जाएगा, साथ ही ऑनलाइन आप लोग बाई कर सकती हो। जीएनएम फर्स्ट ईयर के पूरे सेट जो है आपको क्वेश्चन बैंक का मिल जाएगा, यहाँ पे आप लोग देख सकती हो। तो पूरा सेट अगर आप लोग लेना चाहती हो तो आप लोग ऑनलाइन ले सकती हो FLPIKART के थ्रू, इसके अलावा दोस्तों AMAZON के थ्रू, और आप लोग जो है ऑफलाइन शॉप पर भी बाई कर सकते हो। तो जल्दी से बाई कर लो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। धन्यवाद।